हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अंतरिक्ष में कौन सा वीडियो गेम खेला गया था? कौन सा वो जीव है जो अमर है? ऐसे ही इंट्रेस्टिंग फैक्स जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कौन सा जीव कभी बीमार नहीं पड़ता है? दोस्तों, धरती पे मनुष्य के उत्पत्ती से पहले से वी सार्क रह रही हैं सार्क दुनिया की एकमात्र ऐसी प्रानी है जो कभी बीमार नहीं पड़ती साथ लगबग सभी बिम्यारियों के परती परती रोगधक छमता डेबलप्ट कर ली है दोस्तों दुनिया में इंसान ने अमर होने के लिए बहुत से सोध की है कुछ सोध तो अभी भी चल रहे हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि कौन सा जीव अमर है तो दोस्तों टूरी टॉपसिस दोरनी परजाती की जेली फीस अमर है दोस्तों अंतरिक्ष हमेशा सही सोध का विसे रहा है इंसान अंतरिक्ष में जाने के लिए इन अंतरिक्ष के बारे में जानने के लिए बहुत कुछ प्रयास कर रहा है क्या आप जानते हैं कि Tetris जो एक विडियो गेम है 1993 में अंतरिक्ष में पहली बार खेला गया था वैसे दोस्तों चांद पे भी खेला गया जा चुका है एक खेल उस खेल का नाम है गॉल्फ आज भी चांद के सता में दो गॉल्फ वाल और एक आईरन की रड पड़ी है दोस्तों हवाई जहाज के आविस्कार के बाद इंसान एक जगा से दूसरी जगा बहुत आसानी से पहुंच जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसी छोटी हवाई यात्रा दूरी मातर देड़ मिनट की है स्कॉटलेंड में वेस्ट रे और पापा वेस्ट रे एरपोर्ट की दूरी मातर देड़ मिनट में पूरी की जा सकती है दोस्तों मौसम और हवा साथ हो या अनुकूल हो तो ये दूरी 50 सेकेंड में भी पूरी कर गई है दोस्तों सांस को ज़्यादा देर तक रोकना सब के बस में नहीं है क्या आप जानते हैं कि बुड़मीर सौबत जो क्रोसिया से हैं वो 24 मिनट 37 सेकेंड तक अपनी सांस रोकने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है आप कितनी देर तक अपनी सांस को रोक सकते हैं कॉमेंट में बताईएगा दोस्तों आप सभी में बहुत लोगों को गाना गुन गुनाने का सौक होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि आप अपने नाक को बंद करके गाना गुन गुना नहीं सकते दोस्तों दुनिया में एक ऐसा भी जीव है जिसके जनम के वक्त उसके पंग का रंग ग्रे होता है लेकिन उसके खाने की आदत के चलते उसके पंग का रंग बदल जाता है दोस्तों फिलमिंगो चिणिया का रंग सिंप यानी जींगा खाने के चलते गुलाबी हो जाता है दोस्तों आपने बहुत सारे युद के बारे में पढ़ा या सुना होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि एंगलो जैंजिबिर युद जिसे अंगरेज और सुल्तान खालिद बिन बर्गस के बीच लड़ा गया था ये युद मात 38 मिनट 45 सेकेंड तक चला था ये इतिहास में लड़ा जाने वाला सबसे छोटा युद था दोस्तों भारत और दुनिया में बहुत से जहरीली प्रजाती के पेड़ पाये जाते हैं नीरम ओलेंडर उनी में से एक है जिसकी पत्ती फूल तना सभी बहुत जहरीली होती है कोई इंसान इसे खाले तो उसकी मौत हो सकती है दोस्तों परमानुबं क्या बिनास कर सकता है ये बताने की जुरत नहीं है मौत को हराने की काविलिया सब में नहीं होती है ऐसा ही जापान में हुआ जब सुतोमू यामागची नामक आदमी जापान में गिरे दोनों परमामू धमाके में जिन्दा बच गए दोस्तों परमले में बचने वाले यामागची एक मात्र इंसान है दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को सेर कीजिए थैंक्यू